हेलो स्टूदेंस अफ क्लास एट तुड़े अर गोईंग टू स्टार्ट आज हम आपके संस्क्रिप का चेप्टर नुमें नाइन स्टार्ट करने जा रहे हैं देट इस उपसर्ख टकरम जो की है आपका उपसर्ख ठीक है हम उपसर्ख जो है वो धातु के पहले जोड़े जा निन फेलो हाई है कि प्रतिय शब्द के लास्ट मने रखते हैं जबकि उपसर्ख शब्द से पहले जूसकर प्रनी व व परी ना स के जी करेंदबंग की यह लेków की dreld uponी 38 और पर की आर्ट में विशेष्ट जाता है कहीं पर उसका अर्थ का फोग कर जाता है यानि उसका विप्रित हो जाता है और ऐसे उसका अर्थ में चेंजेज हो जाते हैं उपसर्व की योग से धातु के अर्थ में कुछ चेंजेज हो जाता है कहीं पर उसका उल्टा अर्थ हो जाता है और कहीं पर उसका नया अर्थ हो जाता है अब जैसे कि संस्कृत में और दो कि गणिन प्रत्रयों के प्रयोक से ह capability अर्थ बन जाते हैं जैसे कि प्रा प्लस हे किया तो प्रहार यानि की चूतिया आगहर। वी प्लस हा किया तो विहार यानिकी गूमना, प्रमन करना, सम प्लस हा किया तो समहार यानिकी विनाश करना, अब धातू एक ही है देखो, अलग-अलग उपसर्ग लगाने से अलग-अलग अर्थ उसके बन गए, आ प्लस हा तो आहार यानिकी बोजन, परी प्लस हार यानिकी परिहार यानि कि निराकरण या बच्चाँ तो हम एस तरीके से उपसर्ग की परिवाशा को इस प्रकार से समझ सकते हैं कि वे शब्दांस जो किसी क्रिया से पहले जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्दन कर देते हैं या उसमें सुन्दर्ता लाते हैं वे उपसर्ग कहलात हैं उपसर्ग साधारंत देखे जाए तो द्वाद विंशती यानि कि 22 होते हैं और साधारंत कितने होते हैं यह 22 होते हैं जो इस प्रकार है प्र कौन-कौन से होता है 22 देखिया प्र परा अप सम अनू अव निस निर दूस दूर वी आं नी अधी अपी अती सू उत अभी प प्रति परी और उप ठीके अब संस्कत की जो उपसर्ग है 22 हैं संख्या में इनका अर्थ और प्रयोग यहां बता रहा देखो जैसे प्रवपसर्ग ठीके तो इसका मतलब कि अता प्रकर्ष उत्तम या अधिक ठीके प्रभवति यानि की समर्थ होता है प्राचार्य यानि की प्रधाना द्यापक इसे तरीके से परावसर का दिया हुआ है इसका मतलब विरुद्या तिरसकार जैसे कि पराभवती तिरसकार करता है पराजयते पराजित होता है फिर अपका अर्थ होता है विपरित, पश्चात, हद, दूर, अनूचित या हीन अपनायती दूर करता है, अपहरती अपहरन करता है फिर आता है सम, सम का मतलब बता है समीप, मिलकर, अत्यन, अच्छा या नाश समहरती समहार करता है, संगचते साथ जाता है, संभवती संभव है उसी तरीके से अनुपसर्ग का मतलब बता है पीछे समान, अनुसार, अनुने, विने करना तो अनुपसर्ग यानि की पीछे चलता है, अनुकरोती यानि अनुकरण करता है उसी तरीके से आप देखिए अवपसर्ग है जिसका मतलब बता है नीचे या न्यून अवतरती यानि नीचे उतरता है अव नमती यानि जुकता है अव गर्चती समझता है अव रोहती उतरता है फिर आता है निस निस का मतलब होता है निशेद अव यानि नीचे निशेद बता दिया इसी टाइप से बच्चों देखो आगे आपके फारी ये उपसर्ग भी दीव में और इनके अर्थ भी दीव में जैसे निर का शुन्य रहित मुक्त और बाहर तो निर गच्छती यानि निकलता है निर भिलिश्चती यानि नहीं चाहता है निर वधी यानि की सीमा रहित ऐसे दुर्भाद समझने में कथिन, दुर्गमः चलने में कथिन, पिर यहाँ पर वीवत्सरग दिया हुआ है, विशिष्ठ भीना रहित अधिक भिन रुकना इस टाइप से दिये होगे तो बच्चे आपको ये सारे जो यहाँ पर 22 उच्छर्ग दिये होगे आपको जो रेड वाले जिम दिये होगे उसके अर्थ है और उनके प्रयोग भी दे रहे हैं कि कैसे आप उनका प्रयोग कर सकते ह ठीक है आप सबको ये ध्यान से अच्छे से कैरफुली रीट करना स्टडी करना है और उसको समझना है जहां कहीं आपको प्रब्लम आती है आप पूछ सकते हैं उसके बाद ये पाठ्य पुस्तक पर आधारित उपसर्गों के कुछ उदारान दे रखे हैं जैसे कि ये उप् उसके बाद यहां से आपके अभ्यास स्टार्ट होता है तो आपको क्या करना है कि सम उपसर्ग युक्त पद कौन सा है वैसे तो इनके एक्जामपल्स इनके जो आंसर से वो यहां पर दे रखे हैं आपके आपको क्या करना है इसमें जो राइट ऑप्शन है उसको चुनना ह तो सम उपसर्ग वाला कौन सा है समागत्य शुभम सविता या सपदी तो कौन सा होगा समागत्य ठीक है इसी टाइप से आपको यह जो सारे हैं प्रभी आपको इनको कौपी में करना है और बहुती सुदर राइटिंग में कौपी करना इसको और आणसर आपके पहले आप कोशिश खुद करेंगे बनाने की फिर आप इन आंसर में से चेक करेंगे ओकई यहाँ पर यह उपसर्ग वाला जो चैप्टर है आपका ओवर हो रह thank you, have a nice day